इसबगोल हो ना हो, आप सभी ने यह नाम अवश्य ही सुना होगा। आमतौर पर पेट साफ करने के लिए इसका प्रयोग बहुत से लोग करते हैं, पर क्या आपको पता है कि यह साधारण सा इसबगोल कितनी बीमारियों में रामबाण लाभ प्रदान करने की अपने अंदर क्षमता रखता है? चाहे वो कब्ज की समस्या हो या फिर अतिसार अर्थात दस्त लगने की समस्या। जी हाँ, यह औषधि दोनों ही समस्याओं में लाभ प्रदान करती है। इसके अलावा मल के साथ आंव का आना, पेशाब में रुकावट, पेशाब में जलन या फिर पेशाब के साथ धात आदि का गिरना, इसके साथ ही साथ महिलाओं में सफेद पानी की शिकायत व महिलाओं व पुरुषों में सामान्य या फिर विशेष कमजोरी, इन सब के अलावा दुबलापन, शरीर में अतिरिक्त गर्मी का बने रहना, बवासीर की समस्या या फिर खून में चिकनाई की मात्रा का बढ़ जाना, इसके अलावा और भी अन्य बहुत सी समस्याओं में इस औषधि का प्रयोग किया जा सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसबगोल के विभिन्न रोगों में प्रयोग होने वाले विभिन्न नुस्खों के बारे में बताऊंगा। वीडियो अंत तक अवश्य देखिएगा, बहुत ही लाभदायक जानकारी मैं आज आप सभी के लिए एकत्रित करके लेकर आया हूं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आमतौर पर इसबगोल के पौधे का बीज और उसके चारों तरफ पाए जाने वाली भूसी का प्रयोग किया जाता है औषधीय रूप से, जिसे आप अंग्रेजी भाषा में इसबगोल हस्क के नाम से जानते हैं और सामान्यतः इसबगोल हस्क का ही अधिकतर घरों में प्रयोग होता है। तो आज के इस वीडियो में आपको इसी इसबगोल हस्क अर्थात इसबगोल की भूसी के कुछ विशेष नुस्खों के बारे में आपको बताऊंगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं सबसे पहले नुस्खे के साथ, और वो है कब्ज। इसके विषय में शायद ही मुझे कहने की कुछ आवश्यकता होगी। कब्ज की अवस्था में रोज रात्रि को सोने से पूर्व इसबगोल की भूसी एक से दो चम्मच गर्म दूध में फुलाकर लगभग पाँच से दस मिनट आपको खानी है। इस प्रकार हल्की फुल्की से लेकर मध्यम श्रेणी तक के कब्ज में यह राहत प्रदान करती है। और अगर कब्ज अधिक कठिन है तो ऐसी अवस्था में इसबगोल की भूसी के साथ त्रिफला या हरड़ आदि अन्य चीजों को मिलाकर भी, विरेचक औषधियों को मिलाकर भी प्रयोग किया जा सकता है। इस प्रकार पेट अच्छी प्रकार से साफ भी हो जाता है और जो ऐंठन अन्य विरेचक औषधियां उत्पन्न करती है वो इसबगोल का प्रयोग करने के चलते नहीं उत्पन्न होती, अर्थात बिना ऐंठन के आपका पेट साफ हो जाता है। आप चाहे तो इसबगोल की भूसी के साथ बादाम रोगन मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं, तब भी मध्यम से कठिन श्रेणी तक के कब्ज में यह लाभ प्रदान करता है। इन सब के अलावा दस्त अधिक लगना, ऐसी अवस्था में इसबगोल की भूसी को दही या छाछ में मिलाकर प्रयोग करवाया जाए तो दस्तों में तुरंत प्रभाव से लाभ दिखाई देना प्रारंभ हो जाता है। वहीं कई बार मल के साथ चिकने पदार्थ का स्राव होने लग जाता है, जिसे आंव आना कहा जाता है। तो ऐसी अवस्था में इसबगोल की भूसी को चावल की मांड के साथ दिन में दो से तीन बार मिलाकर प्रयोग करवाया जाए, उसमें अच्छे प्रकार से फुलाकर प्रयोग करवाया जाए तो आवानी की समस्या में राहत तो प्राप्त होती है, साथ ही साथ पेट में उठने वाली ऐंठनों में भी आपको राहत अनुभव होती हुई दिखाई देगी। वहीं कई लोगों को भोजन के पश्चात तुरंत मल त्याग के लिए जाना पड़ता है, तो ऐसी अवस्था में इसबगोल की भूसी को यदि बिल्व चूर्ण के साथ मिलाकर प्रयोग किया जाए तो निश्चय ही यह विशेष लाभदायक रहता है। दोस्तों, मैं आपको यहाँ एक मिनट के लिए रोकना चाहूंगा। आप सभी लोगों ने एक बात को अवश्य ही देखा होगा, गौर किया होगा कि इसबगोल की भूसी वही है, परंतु लाभ अलग-अलग रोगों में अलग-अलग दिखा रही है और यही अनुपान का कमाल है। इसीलिए, जी हाँ, इसीलिए मैं आपको बार-बार यही सलाह देता हूं कि, कि उचित औषधि का उचित अनुपान के साथ आप प्रयोग करें और इसके लिए आपको चिकित्सक के परामर्श की अत्यंत अधिक आवश्यकता होगी। मैंने यह बात बताने के लिए इस वीडियो को इस कारण रोका क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों के मुझे सवाल प्राप्त होते हैं जो शिकायत करते हैं कि हमें दूध मिलने में कठिनाई है, हमें शहद मिलने में कठिनाई है, क्या हम इस औषधि का प्रयोग पानी के साथ कर सकते हैं क्या, क्या हम इस औषधि का प्रयोग अन्य किसी चीज़ के साथ कर सकते हैं क्या। तो मेरे बार-बार समझाने या बताने के बाद भी वो वही गलती दोहराते रहते हैं और अंत में उन्हें या तो लाभ नहीं प्राप्त होता या फिर कम प्राप्त होता है। तो ऐसे में वैद्य की बदनामी तो होती ही है, साथ ही साथ आयुर्वेद भी बदनाम होता है, जबकि गलती स्वयं की होती है। हालांकि इस विषय पर मैं कुछ अनुसंधान कर रहा हूं, जल्द ही कुछ ना कुछ आप सभी के लिए ऐसा लेकर आऊंगा ताकि यह अनुपान आदि के बारे में सामान्य जन को सोचने की आवश्यकता ही ना पड़े। और आगे बढ़ते हैं अपनी जानकारी के ऊपर। पेशाब में रुकावट या फिर पेशाब में जलन का होना, ऐसी अवस्था में आधे से एक किलो पानी में दो चम्मच इसबगोल की भूसी, मात्र दो चम्मच इसबगोल की भूसी डालकर 10 से 15 मिनट उस बर्तन को ढककर उबालें। फिर दिन में 10 से 15 बार में आपको यह पानी समाप्त करना है, थोड़ा-थोड़ा पीकर। आप देखेंगे एक ही दिन में पेशाब में रुकावट और जलन दोनों ही चीजों में बहुत अधिक आपको लाभ की प्राप्ति होती हुई दिखाई देगी। और अगर पेशाब में जलन अधिक है तो इस पानी में, इसी पानी में आप थोड़ी सी देसी खांड मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं, तब पेशाब में जलन अधिक होना ऐसी अवस्था में जल्दी लाभ प्राप्त होता है। वही स्वप्न दोष, ऐसी अवस्था में रोज रात को सोने से कम से कम दो घंटे पूर्व गुनगुने मिश्री मिले दूध में इसबगोल की भूसी एक से दो चम्मच मिलाकर लगातार प्रयोग करने पर यह रोग जल्द ही दूर होता हुआ दिखाई देता है। पर एक विशेष बात, यह प्रयोग आपको भोजन के पश्चात ही करना है, अर्थात सोने से कम से कम तीन घंटे पूर्व आपको भोजन ग्रहण कर लेना है और उसके आधे से एक घंटे पश्चात आपको इसबगोल की भूसी का प्रयोग करना है और दो घंटे तक बिस्तर पर नहीं जाना है। यह योग शीघ्र पतन की प्रारंभिक अवस्था में भी बहुत अधिक लाभदायक रहता है। इसके अलावा जिन लोगों में यह समस्या अधिक है वो रात्रि को थोड़े से काजू और किशमिश पानी में भिगोकर रख दे और सुबह नाश्ते के समय दूध के साथ चबा चबा कर इनका सेवन करें और पूरे दिन पानी अधिक मात्रा में पिए। पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूं, सौ में से पिचानवे लोगों में स्वप्न दोष की शिकायत मात्र इन आसान से प्रयोगों से दूर की जा सकती है। परंतु लोगों को तो दवा खाने और पैसे खर्च करने में ज्यादा मजा आता है। चलिए छोड़िए, अब आगे बढ़ते हैं। और शरीर में अतिरिक्त गर्मी का होना, जैसे हाथ पैरों में जलन, सिर में, आंखों में जलन या फिर शरीर में ऊष्मा की सी अनुभूति होते रहना, तो ऐसी अवस्था में इसबगोल की भूसी पाँच से दस ग्राम की मात्रा में और बराबर मात्रा में देसी खांड साधारण पानी में एक दो घंटे भिगोकर दिन में दो से तीन बार आपको प्रयोग करनी चाहिए। यह साधारण सा प्रयोग कुछ ही दिनों में आपको काफ़ी सकारात्मक परिणाम देता हुआ दिखाई देगा। वहीं महिलाओं में सफ़ेद पानी की शिकायत, लगभग 200 मिलीलीटर दूध में 5 से 10 ग्राम की मात्रा में इसबगोल की भूसी डालकर खूब अच्छी प्रकार से उबाले और जब मात्रा आधी रह जाए तो उसे उतार कर अपनी इच्छा के अनुरूप पिसी हुई मिश्री मिलाकर ठंडा होने के पश्चात प्रयोग करें। लगातार यह प्रयोग श्वेत प्रदर की शिकायत में बहुत अधिक लाभदायक रहता है और बल भी प्रदान करने का यह कार्य करता है महिलाओं में, विशेष तौर पर कमजोर महिलाओं में। चलिए अब आपको एक इसबगोल का एक बहुत ही प्रभावशाली प्रयोग बताता हूं। जिस प्रकार इसबगोल की भूसी कब्ज और अतिसार अर्थात दस्त लगने की समस्या दोनों में ही लाभदायक रहती है, ठीक उसी प्रकार इसबगोल की भूसी वजन को कम करने में और वजन को बढ़ाने में दोनों में ही विशेष कार्य करती है, विशेष लाभदायक रहती है। चलिए जानते हैं किस प्रकार। आपको अगर वजन कम करना है तो थोड़े से गुनगुने पानी में पाँच से दस ग्राम की मात्रा में इसबगोल की भूसी पाँच से दस मिनट तक फुलाकर खाना खाने के दो घंटे पूर्व आपको लेनी है। और सामान्य रूप से वजन को नियंत्रित करने वाले अन्य उपाय व व्यायाम जो आप करते आ रहे थे उन्हें आपको करते रहना है। आप देखेंगे सामान्य अवस्था की अपेक्षा काफी तेजी से आपका वजन कम होना प्रारंभ हो जाएगा और भूख भी जिनको अधिक लगती है उनको भी कम लगना प्रारंभ हो जाएगा। वहीं वजन को बढ़ाने के लिए इसबगोल की भूसी, विदारी कंद, अश्वगंधा और छोटी इलायची के बीज, इन सभी को बराबर मात्रा में लेकर इनका बारीक चूर्ण बना ले। अब इस संपूर्ण चूर्ण के वजन के बराबर इसमें पिसी हुई मिश्री आप मिला दें। सुबह शाम चार से पाँच ग्राम की मात्रा में नवनीत अर्थात ताजा निकाले हुए मक्खन, ध्यान से सुनिए, नवनीत अर्थात ताजा निकाले हुए मक्खन या फिर शहद के साथ आपको इसका प्रयोग करना है। कुछ ही दिनों में आपको भूख अच्छी प्रकार से लगने लगेगी, पाचन तंत्र तंदुरुस्त बना रहेगा, खाया पिया अच्छी प्रकार से हजम होगा, शरीर भी हष्ट-पुष्ट और बलिष्ठ बनेगा, बलवान बनेगा।
चलिए अब आपको एक बड़ा ही विशेष प्रयोग बताता हूं। जिन लोगों को धात गिरने की शिकायत है, जिन लोगों को वीर्य में स्तंभन शक्ति का अभाव है, जिनके वीर्य में पतलापन, वीर्य में शुक्राणुओं की कमी या फिर महिलाओं में सफेद पानी की समस्या, इन सभी में इस नुस्खे का प्रयोग किया जा सकता है। बहुत ही लाभदायक प्रयोग है। इसके लिए आपको आवश्यकता होगी इसबगोल की भूसी तीन से चार ग्राम की मात्रा में और सालम मिश्री एक से दो ग्राम की मात्रा में। इन सभी को 200 से 300 मिलीग्राम दूध में आप डालकर खूब अच्छे से उबालें जब तक कि बिल्कुल गाढ़ी लस्सी या रबड़ी जैसा ना बन जाए। अब इसे उतार कर प्रयास कीजिएगा बिना मिश्री के, बिना चीनी के आपको पीना है, खाना है। यह आपको रोज सुबह नाश्ते के समय प्रयोग करना है। मात्र एक सप्ताह में आपको काफी सकारात्मक परिणाम प्राप्त होना प्रारंभ हो जाएंगे। इसके अलावा इसबगोल के और भी अन्य बहुत से प्रभावशाली प्रयोग व नुस्खे हैं जिन्हें मैं बनाकर अपने रोगियों पर प्रयोग करवाता हूं। हालांकि उनमें कुछ महंगी औषधियों का भी प्रयोग अवश्य होता है, कि लाभ निश्चय ही विशेष रहता है। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।